हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। दोस्तों दो मिनट, दो मिनट तो नहीं, वैसे नाम पुराना हो गया, लेकिन दस मिनट में मैं आपको स्पीकर के बारे में बहुत सारी बातें चाहता हूँ बताना। दोस्तों यूट्यूब के वीडियो रहते हैं, पहली बात तो ये टाइमलेस वीडियो होते हैं, बच्चे बहुत बहुत टाइम तक इसको देखते हैं। नॉट ओनली फॉर एग्जांपल, जैसे मैं आज इसको फरवरी 2021 में बना रहा हूँ, 2021 के प्रीलिम्स के तो रहेगा अच्छा, लेकिन स्पीकर की पावर्स की बात है, स्पीकर्स की वेरियस जो हमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात है, देर तक याद रहेंगे। दोस्तों आई स्टिल रिमेंबर जब बहुत बहुत पहले हमने जब Sleepy Classes शुरू किया, हम जो वीडियो बनाते थे, आज भी वो वीडियो कितने रेलिवेंट हैं, कितने रेलिवेंट कॉन्सेप्चुअल वीडियोज़ हैं। समहाउ इस तरह से बनते गए कि वो कॉन्सेप्चुअल वीडियोज़ रेलिवेंट रहते गए एंड उस पर अगर आप अपडेशंस करते जाएं, अपने हिसाब से चीज़ें और ऐड करते रहें, थोड़े और मेहनत करें, तो चीज़ें बहुत बढ़िया बन सकती हैं। तो वही एक अटैम्प्ट कर रहे हैं, टाइमलेस वीडियोज़ रहते हैं यूट्यूब के, इनका अच्छा उपयोग कीजिए, रैंक निकालिए बच्चों, बहुत सारे बच्चों ने रैंक निकाला है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ क्या है, प्रीलिम्स क्रैक करना। प्रीलिम्स क्रैक करें one thing at a time, लेकिन नज़र बनी रहे आने वाले टारगेट पर भी कि मुझे मेंस भी क्रैक करना है, थोड़ा सा इंटरव्यू के लिए भी दिमाग में अपने आप को प्रिपेयर करते रहिए, ठीक है, मोटिवेशन बनी रहती है ना। ओके, तो स्पीकर Lok Sabha के बारे में मैं आपको चाहता हूँ बताना, एक वारंट ऑफ प्रेसिडेंस नामक चीज़ रहती है। वारंट ऑफ प्रेसिडेंस क्या होता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें बताया कि सबसे टॉप मोस्ट पोजीशन कौन सी है हमारे देश में, उसके नीचे उसके नीचे एक पूरा प्रेसिडेंस बना हुआ है, चालीस पचास लोगों का नाम लिखा हुआ है, लोगों का नहीं पोजीशंस का। सबसे ऊपर है हमारे देश के प्रेसिडेंट, देन नंबर आता है देश के वाइस प्रेसिडेंट का, उसके बाद देश के प्राइम मिनिस्टर, एंड देन जो उस लिस्ट में जो है टॉप पर वो जो फोर्थ रैंक जिनका आया वो है स्पीकर, ठीक है। तो वारंट ऑफ प्रेसिडेंस में बहुत ऊंचा नंबर है, UPSC प्रीलिम्स में ये सवाल बहुत बार पूछ चुके हैं वारंट ऑफ प्रेसिडेंस में, ठीक है दोस्तों। Okay, then sources of power, कि स्पीकर की पावर्स कहाँ कहाँ से डिराइव्ड है, ये सवाल भी UPSC पूछ चुके हैं। तो सबसे पहली बात है, कॉन्स्टिट्यूशन ने ही बहुत ज़्यादा एक पावरफुल एक पोजीशन के लिए स्पीकर का नाम वहाँ रखा। तो स्पीकर रहता है, जैसे अदरवाइज जो आप देखते हैं ना पूरी पार्लियामेंट हाउस बैठा होता है, उसमें वेरियस पार्टीज होती हैं, देन एक स्पीकर की एक पोस्ट होती है, वो स्पीकर जो बताता है कि वेरियस पार्टी मेंबर्स को कि कितना टाइम मिलेगा बोलने के लिए, कौन बोलेगा, अगर डिसरप्शन हो रही है तो डिसरप्ट करते हैं, अगर बहुत ज़्यादा अनरूलीनेस हो जाए तो वो भी बोलते हैं कि आपको हम यहाँ से अभी कुछ देर के लिए जो दरख्वास्त कर रहे हैं, एंड अपना पार्लियामेंट का सेशन भी बंद कर सकते हैं वो Lok Sabha का। एंड अकॉर्डिंगली स्पीकर की पोजीशन बहुत ज़्यादा पावरफुल पोजीशन रहती है। एंड अकॉर्डिंगली यहाँ पर एक और बात जाननी जरूरी है कि इसीलिए एक ऐसे इंसान को ही वहाँ बिठाया जाता है जिसको जो लगभग दोनों ही पार्टीज़ या ऑपोजिशन, जो रूलिंग पार्टी एंड जो वेरियस अदर पार्टीज़ हैं वो थोड़ा सपोर्ट करें, ठीक है, वो उनकी बात को माने। लेकिन आजकल जैसे कोई बहुत बार ऐसे पिछले कुछ टाइम से चल रहा है कि स्पीकर की बात भी नहीं मानी जाती, क्योंकि थोड़ा जो जो ऐसे डेमोक्रेटिक प्रोसेसेस में हमारे जो अभी जो इस तरह से प्रोसेसेस चल रहे हैं कि जो थोड़ा जो कहते हैं ना जैसे डिसेंट जो पार्लियामेंट के अंदर बहुत ज़्यादा ऐसा हो गया कि कि वॉकआउट करने शुरू हो गए हैं एंड रादर डिसरप्शन बहुत शुरू हो गई है। अभी सी बात नहीं है, पिछले पंद्रह बीस सालों से ऐसे ऑब्जर्व किया जा रहा है और और इस प्रोसेस को, थ, को का थमने का नाम ही नहीं ले रहा, ठीक है। इसलिए स्पीकर को बहुत ज़रूरी है कि न्यूट्रल और स्पीकर लेकिन असर्टिव स्पीकर भी रहे। ओके देन दोस्तों कहाँ से पावर्स डिराइव करते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन से, ये सवाल हमसे पूछा जाता है एग्जाम में। देन रूल्स ऑफ प्रोसीजर भी हैं लोकसभा के, कोड ऑफ जो बिजनेस है, ठीक है, rules of procedure and code of business. Then बहुत सी प्रैक्टिसेस, कन्वेंशंस, प्रीवियस स्पीकर ने कुछ ऐसा डिसीजन लिया हो एंड उस पर भी हम जैसे बेस्ड रखते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे आप देखते हैं ना कोर्ट्स होते हैं, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, उन्होंने अपने कोई प्रीवियस डिसीजन लिए हों उनको भी कोर्ट करके वो आगे कोर्ट्स में उसको पेश करते हैं, तो जो वकील वगैरह। इसी तरह से स्पीकर्स हैं, स्पीकर्स भी अपने प्रीवियस स्पीकर्स ने अगर कोई डिसीजन लिया हो उसको कोर्ट करके अपना कोई एक्शन को जस्टिफाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। ओके, सैलरी, सैलरी जो है ये बात हमसे पूछी जाती है, जो स्पीकर की सैलरी है it is not voted upon salary, ठीक है, तो इट इस ये कौन सी है, चार्ज सैलरी है on the consolidated fund of India. Simple सा एक एमसीक्यू सॉल्व हो जाएगा हमारा। टर्म ऑफ ऑफिस क्या है दोस्तों? टर्म ऑफ ऑफिस वैसे पाँच साल के लिए है, जितने टाइम लोकसभा रहती है, लेकिन जैसे ही लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है, बात जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ध्यान देने वाली, लोकसभा डिसॉल्व होते ही जो बाकी मेंबर्स हैं उनकी जो सदस्यता रद्द हो गई, खत्म हो गई, दैट्स इट. लेकिन स्पीकर की जो जो इमीडिएटली खत्म नहीं होती, स्पीकर री इलेक्शन के लिए तो चलो वैलिड है ही है, लेकिन स्पीकर का ऑफिस कब तक वैलिड रहता है? जब तक नया कोई इंसान उसके ऑफिस में आकर नहीं बैठ गया, ठीक है, कोई नया कोई स्पीकर की पोस्ट के लिए कोई नया इंसान इलेक्ट नहीं हो गया तब तक प्रीवियस स्पीकर चलता रहता है, ठीक है दोस्तों। तो ये बात ध्यान देने वाली है, ये हमसे सवाल पूछा जा सकता है। ओके देन दोस्तों रेजिग्नेशन, ये आपको पता है कि स्पीकर कभी भी रिजाइन कर सकते हैं। किसको चिट्ठी लिखते हैं वो? डेप्यूटी स्पीकर को। डेप्यूटी स्पीकर स्पीकर को लिखते हैं, स्पीकर डेप्यूटी स्पीकर को लिखते हैं। ये बात हमेशा ध्यान रखने वाली है, ठीक है। रिमूवल, रिमूवल का भी यहाँ पे प्रावधान है, यहाँ पर स्पीकर को रिमूव किया जा सकता है मेजॉरिटी से अगर हम हाउस में पास करें तो। आपके लिए यहाँ पे मैं सवाल मैंने छोड़ दिया, ओपन छोड़ दिया मैंने, बताइए मुझे, थोड़ा थोड़ा सा सर्च करेंगे, आप भी पढ़ेंगे इसके बारे में, अदरवाइज रिटेन करना मुश्किल हो जाता है ना अगर मैं सिर्फ आप मेरी कहानी सुन लें यहाँ पर। उसके बाद देखिए करना कि आपने अपने सवाल को ढूंढना है, किस तरह की मेजॉरिटी से स्पीकर को रिमूव किया जा सकता है, सिंपल मेजॉरिटी, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, कौन सी मेजॉरिटी है जिसके जो एंड कहाँ पर लोकसभा में। मुझे प्लीज़ कमेंट्स में बताइएगा, थोड़ा मुझे भी आइडिया लगता है ना कि आप कितने लोग यहाँ पे सुन रहे हैं और कितना जो और जो यहाँ पर मेहनत करने वाले लोग हैं, थोड़ा आइडिया मिलता है, थोड़ा जो मेरा भी मनोबल में बढ़ोतरी होती है, ठीक है। ओके, तो मेजॉरिटी कौन सी मेजॉरिटी है, एंड देन उसके बाद जो रेजोल्यूशन के यहाँ पे कुछ कंडीशंस भी हैं कि स्पेसिफिक चार्जेस बताने बहुत ज़रूरी हैं कि एंड ऐसा नहीं हो सकता कि आर्ग्यूमेंट दिया था इन्होंने, इंटरफेयर किया था, इन्फ्रेंस मैंने मेरी कोई, इसलिए कोई मेरी इन्फ्रेंस बनती है ऐसी कि स्पीकर को हटा देना चाहिए, इंडिविजुअल विम्स एंड फैंसीज पे नहीं हटाया जाता, ठीक है। एंड देन उसके बाद अगर देखें तो यहाँ पे फोर्टीन डेज का नोटिस देना पड़ता है पहले, उसके बाद ही रेजोल्यूशन पास होती है। तो स्टैंडर्ड प्रोसीजर है, इवन बहुत जगहों पर ये फॉलो किया जाता है। आपने मुझे बताना है किस तरह की मेजोरिटी की बात हो रही है। इलेक्शन ऑफ स्पीकर की बात करें, जो जैसे जैसे ही हमारे हाउस इलेक्ट होते हैं, इलेक्शंस खत्म होते हैं लोकसभा के, उसके बाद हमारे हाउसेज इलेक्ट हो जाते हैं, ये रहेंगे मेंबर्स, उन्हीं मेंबर्स में से उन्हीं मेंबर्स में से एक इंसान को स्पीकर बनाया जाता है। इलेक्शन होते हैं सिंपल मेजॉरिटी से, वहाँ पे इलेक्शन में speaker and deputy speaker elect किए जाते हैं। एंड then उसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो जो स्पीकर के इलेक्शन की डेट है कौन फिक्स करता है? प्रेसिडेंट। ये सवाल हमसे पूछा जा चुका है UPSC द्वारा, ठीक है। प्रेसिडेंट जो डेट फिक्स करते हैं कि कौन, कौन किस दिन हमारे स्पीकर के इलेक्शन होंगे। एंड तब तक जो सभी जो लेकिन जो जो जितने भी इंसान हैं हमारे जो मेंबर्स बन गए लोकसभा के, उनको शपथ कौन दिलाता है? प्रोटेम स्पीकर दिलाते हैं, ठीक है। प्रोटेम मतलब टेम्परेरी स्पीकर है ना, तो उनको शपथ दिलाते हैं। एंड then उसके बाद अगर ओथ देखें तो स्पीकर की कोई अलग से ओथ नहीं है दोस्तों, सिर्फ जो अपने लोकसभा में आते हैं, जो प्रोटेम जो स्पीकर ने ओथ दिलाई सबको, वही ओथ है, जो मेंबर वाली ओथ है। स्पीकर की कोई अलग से ओथ नहीं है, मैं अलग शपथ ले रहा हूँ। एंड then ठीक है, तो यहाँ पे बात थोड़ी नोट करने वाली है, ये भी सवाल पूछा जा चुका है, रिसेंटली ही पूछा गया था। ओके, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं याद करने के लिए। स्पीकर सर्टिफाई करते हैं कि कौन सा बिल मनी बिल कहलाएगा या नहीं कहलाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने भी रिसेंटली कहा इसको चैलेंज किया जा सकता है, लेकिन स्पीकर का डिसीजन फाइनल है, ठीक है। अभी रिसेंटली ही जो तीन साल पहले का ही केस है। ओके, एंड then उसके बाद अगर दो हाउसेज में मतभेद हो लोकसभा राज्यसभा में, तो अगर जॉइंट सिटिंग करनी है, जॉइंट सिटिंग की जो जो वहाँ पे अध्यक्षता करते हैं वो भी स्पीकर ही करते हैं, वही हेड रहते हैं। लेकिन एक बात यहाँ पे ध्यान देने वाली है, जो हमारे राज्यसभा के जो चेयरमैन हैं वो कभी भी जॉइंट सिटिंग को लीड नहीं करते, चाहे स्पीकर, अगर मान लीजिए स्पीकर जो एबसेंट हैं, उसके बाद डेप्यूटी स्पीकर जो भी लाइन में लगाए लगे हुए हैं वो अगर एबसेंट हैं तो, तो कभी भी राज्यसभा के जो अध्यक्ष हैं, जो कि वाइस प्रेसिडेंट भी होते हैं एंड चेयरमैन भी कहलाते हैं राज्यसभा के, वो कभी भी हेड नहीं करते जॉइंट सिटिंग को, ठीक है। एंड then उसके बाद यहाँ पर जो फिफ्टी सेकेंड हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुई, इस पे मेंस पे सवाल भी आया था, वहाँ पर स्पीकर को disqualification of any member of Lok Sabha, उसके भी वहाँ पर उनको पावर दे दी गई डिफेक्शन के ग्राउंड्स पर कि डिफेक्ट किया है, एक पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में चले गए, स्पीकर डिसाइड करते हैं एंड अकॉर्डिंगली उसके बाद उनको जो डिस्क्वालीफाई भी कर सकते हैं उस मेंबर को जिसने डिफेक्ट किया, जिसने पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में चला गया। ओके, तो वोटिंग की अगर हम बात करें तो स्पीकर की, तो यहाँ पे स्पीकर में स्पीकर जनरली नॉर्मली जो भी कोई मान लीजिए कोई बिल पास हो रहा है, कोई और कोई डिबेट हो रही है, उसमें अगर वोटिंग हो रही है, स्पीकर वोट नहीं करते, ठीक है। स्पीकर कभी वोट नहीं करते क्योंकि स्पीकर एक न्यूट्रल एक वहाँ पे पोजीशन है, ना वो एक जो इस तरफ है ना वो इस तरफ है, ठीक है, स्पीकर न्यूट्रल है। लेकिन लेकिन अगर कभी टाई हो गया कि ठीक है कि यहाँ भी जो फॉर भी उतनी वोट्स हैं, अगेंस्ट भी उतनी वोट्स हैं, तब स्पीकर को वोट डालने की बात कही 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 अपनी लिखी गई है कॉन्स्टिट्यूशन में। एंड उसको कहा क्या कहते हैं, उसको कहते हैं कास्टिंग वोट, ठीक है, कि अंत में अच्छा जी सब बराबर हो गए, सौ बंदे यहाँ पर है, सौ यहाँ पर है, अब आप बताइए, अच्छा जो स्पीकर बताएंगे जी मैं जा रहा हूँ इस तरफ या मैं इस तरफ, ठीक है, तो इसलिए उसको कास्टिंग वोट कहा जाता है। लेकिन इतिहास में, भारत के इतिहास में कभी भी स्पीकर ने अभी तक कास्टिंग वोट नहीं डाला, ठीक है दोस्तों। ये दो फरवरी जो तीन फरवरी मैं दो हज़ार इक्कीस की सुबह बना रहा हूँ ये वीडियो, अभी तक स्पीकर ने कास्टिंग वोट कभी नहीं डाला।
सामने मेरे पेड़ लहलहा रहे हैं, बहुत मज़ेदार हवा चल रही है, ठंड भी है लेकिन मज़ेदार है, ठीक है। तो इसलिए इतिहास को भी थोड़ा याद कर लें, आज तक अभी ऐसा नहीं हुआ। ओके, तो अब यहाँ पर अगर स्पीकर और कमेटीज़ की बात करें, इंपॉर्टेंट सवाल मेंस में सवाल भी आ चुके हैं स्पीकर की और कमेटीज़ के रोल के बारे में जो एनालिसिस था, ठीक है। तो स्पीकर बहुत सारी कमेटीज़ फॉर्म करते हैं एंड जिस भी कमेटी को फॉर्म करेंगे और उसके अगर मेंबर बन गए स्पीकर, तो स्पीकर उसके मेंबर बन गए तो उसके अध्यक्ष या फिर उसके लीडर भी रहेंगे, ठीक है, उस जो पर्टिकुलर जो कमेटी के, ठीक है। बहुत यहाँ पर जो भी जो भी कमेटी को वो उसका पार्ट बनेंगे, उसके चेयरपर्सन वो पक्का ही होंगे, ठीक है। एंड then उसके बाद जो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है, जनरल पर्पस कमेटी है, रूल्स कमेटी है, ये तो हमेशा ही हमेशा इनकी चेयरमैनशिप के अंडर ही चलती हैं, ठीक है। तो ये बात ध्यान देने वाली होती है। प्रीलिम्स का सवाल भी बन जाता है कि business advisory committee, general purpose and rules committee, ठीक है। तो इसको बी जी आर जैसे मर्जी करके याद रखिएगा, जो जो business and general purpose and rules, जो भी आपको मन करे। आर जी बी है ना, आर जी बी याद रखते हैं, yes yes yes, red green blue, ये हमारे प्राइमरी कलर्स रहते हैं, रेड ग्रीन ब्लू, ये प्राइमरी कलर्स जो हमारे हैं कौन से, स्पीकर की हमारी जो, जो कमेटीज़ का नाम भी है। ओके दोस्तों, चलिए। And then inter parliamentary relations, ऐसे सिर्फ हमारे देश में थोड़ी ना अकेले पार्लियामेंट है, दुनिया भर में पार्लियामेंट्स हैं, तो वहाँ पर इसीलिए जो भारत को रिप्रेजेंट करते हैं ऐसी कोई चीज़ में तो कौन करते हैं, वो स्पीकर करते हैं। एंड then जो 1949 में जो गठित की गई थी इंडियन पार्लियामेंट्री ग्रुप, ठीक है, उनके एक्स ऑफिशियो प्रधान प्रेसिडेंट भी हैं हमारे स्पीकर। एंड then अगर हमारी जो पार्लियामेंट को बाहर कहीं अगर रिप्रेजेंट करना है तो भी उसको स्पीकर ही जो रिप्रेजेंट करते हैं। एंड जो किसी अगर किसी इंसान को भेजना है रिप्रेजेंट करने के लिए स्पीकर के द्वारा ही नॉमिनेटेड रहता है, लेकिन स्पीकर राज्यसभा के चेयरमैन से बात करके ही भेजते हैं आगे। ओके, ठीक है दोस्तों, लेकिन जनरली स्पीकर ही लीड करते हैं। एंड इवन कि जो हमारे देश में जितने भी जो हमारे जो स्टेट्स में हमारी लेजिस्लेटिव बॉडीज़ हैं, ठीक है, स्टेट की जो विधानसभाएं हैं उनके भी जब स्पीकर मिलते हैं बैठ के, जितने भी विधानसभाओं के स्पीकर मिलते हैं तो जो हमारे जो पार्लियामेंट के स्पीकर होते हैं वो उसके ऑटोमेटिकली उसके चेयरपर्सन बन जाते हैं, ठीक है। ये बात भी ध्यान देने वाली है, यू नेवर नो कब सवाल पूछ दिया जाए। दोस्तों स्पीकर एंड UPSC अनगिनत सवाल पूछे गए हैं। अगर आप जो पास्ट ईयर क्वेश्चन देखना शुरू करेंगे अनंत सवाल, कई बार तो ऐसा था कि हर साल गारंटीड एक सवाल आता था स्पीकर पर, ठीक है। अभी मेंस में भी सवाल आ गया, once a speaker always a speaker, ये अभी रिसेंटली मैम ने डिस्कस भी किया है जीएस टू के एनालिसिस में, ठीक है। तो अभी जो उसके बाद जो ऑब्जेक्टिविटी कैसे इंपार्ट की जा सकती है एटसेट्रा। एंड then उसके बाद जो पार्लियामेंट्री बिजनेस में रॉबस्ट फंक्शनिंग के लिए स्पीकर्स के क्या क्या इंप्लीकेशन है एटसेट्रा, जो ये सवाल है पूरा कंप्लीटली डिस्कस्ड है जी एस टू दो हज़ार बीस के एनालिसिस में। इसीलिए दोस्तों जब आप प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं तो एक बात हमेशा ध्यान रखना, ये वाली आपकी नॉलेज हमेशा ही काम आएगी आपके मेंस में, एंड नॉट ओनली मेंस, अगर हम वहाँ पहुँचे तो इंटरव्यू में भी काम आएगी। तो इसीलिए चीज़ों को पढ़िए, थोड़ा सा इंटरेस्ट से पढ़िए, अदरवाइज इतनी लंबी पढ़ाई है, इतना कुछ हमें पढ़ना रहता है इसमें UPSC में, तो अगर आप सिर्फ रटते रहेंगे रटते रहेंगे तो चीज़ें बहुत मुश्किल हो जाएंगी ना। थोड़ा सा इंटरेस्ट से पढ़ते हैं। एंड दोस्तों हमारे वेरियस कोर्सेज भी चल रहे हैं, अभी दो हज़ार बाईस के लिए भी कोर्स शुरू हो गए हैं। हमारी वेबसाइट है Sleepy Classes डॉट कॉम, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। अगर आप दो हज़ार इक्कीस की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे क्रैश कोर्सेज रहते हैं, बहुत रैपिडली तैयारी कराते हैं। एंड रैपिडली तैयारी का मतलब क्या होता है कि एक्सटेंसिव तैयारी रहती है दिन में, जो आपको बहुत सारा कंटेंट पढ़ने को रहता है। एंड देन आपको अंत में आप टेस्ट दे सकते हैं, बहुत सारे उसमें टेस्ट सीरीज का भी प्रावधान है। तो इन सब चीज़ों के साथ प्रैक्टिस कीजिए, मेहनत कीजिए। मेहनत का एग्जाम है, मेहनत करेंगे तो ही हमें कुछ फल की उम्मीद या अपे-, उपेक्षा, उपेक्षा I am not real sure जो वर्ड क्या रहता है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करनी चाहिए। तो बस पढ़ते रहेंगे, मिलते रहेंगे बार बार। एंड दोस्तों बजट पे और इको सर्वे पर डिस्कशन जारी रहेगा। मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत जल्द। बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।